सबसे पहले क्या था ट्रेड का अब वो क्या करना चाहते थे ब्रिटिश जो था ना वो उसको ज्यादा से ज्यादा पैसा किसको नहीं चाहिए होता हर बंदे को चाहिए ना इसी तरह जो कंट्रीज होते हैं उनको भी ज्यादा से ज्यादा ना एकॉनमी चाहिए होती है उनको जो ब्रिटिश की ओवराल अगर आप हिस्री देखें ना अगर आपने ब्रिटिश हिस्री रखिया है तो फिर आप उसको देखेंगी जो ब्रिटिश के हिस्री है उसके अंदर यह होता है कि उन्होंने ना तकरीबन कोई पंदरह सोना सो से आनवर्ड उन्नी सो बलके दो हजार तक ये जब से इनकी वो वार खतम हुई है ना नाइटिन फॉर्टिफाइव बलके सौरी एटीन सेंश्री तक ये ना तकरीबन दो से तीन सो साल या पसमें जंगे लड़ते रहे हैं ठीक है तो वो जो जंगे लड़ते थे उनका हर्चा कहां से आता था उनका जो एक्सपेंस होता था वो कहां से बेर करना होता है इनों ने तो उसके लिए ना ज्यादा से ज्यादा मुख्ति जगों के उपर अपनी कंपनियां बना के वहां पर कंपनियां बेजते थे या वहां पर बिजनिस करते थे या किसी भ भी important चीज़े हैं उनको ले के आते थे उनको फिर सेर करते थे और उसे यह ज़रे मुबादला कमाते थे यह इनकी जो economy होती थी वो generate होती थी ठीक है one of the major cause of British advent in the subcontinent was the trade opportunity कि जब हम इंडिया में जाएंगे हमें ज्यादा से ज्यादा वहां से अब यहां पर जो subcontinent के अंदर population बहुत ज्यादा थी लोग थे यहां पर चीज़ें उनके पास उनके लिए resources बहुत ज्यादा थे तो यह उनको use कर सकते थे ठीक है the Indian subcontinent was renowned for its wealth and resources जो मैं आलड़ी आपको पहले कह चुका हूँ including spices, misalnya, textiles and precious metals यह तीन चीज़ें जो थी नहीं यह बहुत ज्यादा मश्यूर थी जिनके लिए वह यहां पर आए British sought to tap into these lucrative trade opportunities to foster their economy and increase profits for the East India Company okay? अब इसकी एक example और मैं दे देता हूँ कि US जो था उसने 2001 से ओनवर्ड अफगानिस्तान के अंदर आया फिर वो इरान के अंदर गया फिर वो लीविया के अंदर गया इराक के अंदर गया वो क्या करने गया? trade के लिए trade के लिए नहीं वेटा वहां पर वो oil के लिए गया ठीक है? आयल जो है ना वो इस ट्राइम दुनिया की सबसे ज़्यादा important चीज है अब देखें आप अपने transportation के अंदर आप अपने industry के अंदर हर चीज के अंदर oil यूज हो रहा है ना? बिल्कुल बिल्कुल बगरा चाहिए थे उस साइम की precious metals चाहिए थी उसको textile चाहिए थी तो वो कहां पर मिल रहा था उसे? सब कॉंटिनेंट में तो यहां पर आ गया पहला पॉइंट समझा गया? यह सर समझा गया दूसरा पॉइंट competition with the European powers जिस तरीके से already मैंने आपको बताया है कि यह जंगे ल ठीक है? उसके बाद French थे यह तीन से चार ना major powers थी जो के इन के साथ British के साथ ना लड़ती रहती थी तो उन्होंने भी इंडिया के अंदर अपने कुछ ना कुछ points दो थे वो बनाए हुए थे अब जब इस तरह का कोई plan होता है अब जिस तरीके से आप अगर देखें तो मैं आपको क्या example दो बला अभी recently जो इस ताइम US और चाइना की आपस के अंदर war है ना वो बता है किस तरीके से है वो भी इसी तरीके की है कि अगर कहीं पर US जाता है ना तो वहाँ पर चाइना पीछे पहुंच जाता है यह जहां पर चाइना जाता है ना वहाँ पर पीछे यूएस भी पहुंच जाता है और वो जो वहाँ पर चाइना कर रहोता है यूएस भी वहाँ पर वही करने की कुश्चिश करता है यह अगर यूएस वहाँ पर कुश्च कर रहोता है तो चाइन एक example दे देता हूँ alliance building अब इस time US जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा countries को अपने साथ align करने की कोशिश कर रहा है against Russia और China ठीक है अब China जो है वो भी ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश कर रहा है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा countries को अपने साथ against US and the western world ठीक है इसकी example एक मैं दे देता हूँ US बना रहा है quad 1, quad 2 उसके इलावा उसने बनाया, AUKUS बनाया उसने 5 AI alliance बनाया यह मुखतिर ज़्यादा अलाइंसे हैं यह हम इंचालला future में पढ़ेंगे ठीक है, तो वो उसने बनाए इतर से चाइना ने क्या किया चाइना ने पाकिस्तान के साथ collaboration की, चाइना रशिया के साथ कर रहा है चाइना बियाराई बना रहा है चाइना एरान के साथ दील कर रहा है चाइना साथी अरेबिया को एरान के साथ मिला गे अपने साथ मिला रहा है यह क्या कर रहे है बला यह अलाइसेज बना रहे हैं यही काम सेम उस टाइम मुख्तरिफ पावर्स करती थी ब्रिटिश ने महां महां पहुचा जहां जहां पुर्तगेज भी थे जहां डच भी थे जहां पर फ्रेंच भी थे समझा गई यहां तक पुर्टगेस किसको कहते हैं रच पुर्टगाल यह मुफ़िफ ना पावर्स थी उस ताइम यह पुर्टगाल अब भी तो बहुत चोटा मुल्क है यह आपको बता है यह जो दूसरी जंग हजीम स्टार्ट होई थी ना यह पुर्टगाल के उपर ही हमला करने की रीजन थी जो के यह सार्ट होई थी ठीक है तो यह बाद में यह कंट्रीज जो हैं इनकी डिवियन होई यह वरना यह दुनिया के अंदर ब्रिटिश एम्पाइर को सबसे बड़ी एम्पाइर कंसीडर किया जाता था कहते थे कि यह एक एम्पाइर ती जिसकी अंडर टेरिटरी ही सुरह जगत तलो भी होता था और गरोब भी होता था इतनी बड़ी इसकी एम्पाइर थी ठीक है? अच्छा ठीक है सर हाँ जी नेक्स है पॉइंट मिलिटरी एंड नेवल सुपिरियोरिटी अब जो ब्रीटिश थे ना इन्होंने ज्यादा से ज्यादा ना अपने नेवल जो नेवी थी ना वो इनकी बहुत बड़ी थी मिनके सॉलमी सदी से ऑनवर्ड सॉलमी सेत्रमी और अठारमी सदी तक ना इनकी नेवी बहुत ज्यादा स्ट्रॉंग थी जो के आज कर जो अगर टॉन्टीफास सेंश्टी के अंदर देखा जाए तो वो यूएस की है अमेरिका की है ठीक है उसकी 700 प्लस फ्लीर्स है तो जो इ उसने अपनी जो स्टैजिक पॉर्ट्स थी ना इस एरिया के अंदर सब कॉंटिनेंट के अंदर वहां पर कंट्रोल करने की कोषिश की और उसको कंट्रोल कर भी लिया मेंटेनने कंट्रोल ओवर दस्स प्लस एंट एंड़ीर्स ठीक है यह जो मिरिटर्यट्री अड़न्टे अब जो इंडियन सब कॉंटिनेंट था यहां पर जो रूलर थे वो आपस में भी एक तुसे के साथ लड़ते रहते थे वो हमने पिछली जो अपनी मुगल एमपायर थी यह उससे पहले वाला जो एरिया था उसके अंदर मैंने आपको बताया था किस तरीके से वो आपस में ल थी वो उनके ऊपर ओवर पावर भी का सकते हैं दे सेम वाज़ दा केस इन दा एड्वेंट ऑफ सब कॉंटिनेंट या उस ताइम का जो टाइम था न उसमें यह सेम सिचुएशन थी समझा गी ठीक है जी सर नेक्शने टेखनोलोजी के लिएडवांस में इसमें क्यों होता ह दा ब्रिटिश हैड एकसेश तो अडवांस मिलिटरी टेखनोलोजी इंकलूडिंग फायर आम्स हो गया आल्टिल्री हो गी विच गेव देम सिग्निफिकेंट एडवांटेज ओवर दा इंडिजीनियस जो आर्मिस थी जो यहां पर आर्मिस थी ना उनके पास इतना करने पड़ी इतनी ज्यादा उसके खिराफ जो रिजिस्टंस थी वह भी नहीं होई थी ठीक है यह थे पांच पॉइंट जिसके अंदर हमने कौन-कौन से पॉइंट पड़े ट्रेड अपर्शुनिटीज विद यॉर्पेन पावर्स हो गया मिलिटरी और नेवल सप्रियोर थी तो उस टेम जैसे भी तो है हमारे पॉलिटिकल इंस्टिबिल्टी बहुत जाथ है उस टेम इनके ब्रिटिश के साथ अगेंस्ट कौन होता था यह मुगल और इस तरह के ब्रिटिश के अगेंस्ट कोई नहीं था वो अपस में एक दूसरे के साथ लड़ रहे थे साइम जो हमारी क्लास होई थी उसके अंदर मैंने जब आपको मैप दिखाया था तो उसके अंदर यह पूरा साउट एशिया था ना ठीक है तो यह एक छोटी सी जगा तो थी नहीं तो मुखती जगों पर और एक्जमपल कोई डेली के ओपर रूल कर रहे कोई मेन के मदरास के ओपर रूल कर रहे कोई अफगानिस्तान के किसे अरिया के अंदर अलग रूल कर रहे कोई सिंद के अंदर कहीं होर गों तो यह जो आपसमें एक दूसरे के साथ लड़ते रहते थे इनकी आपसमे ने बन देती पो किरते हैं अभ नेक्स हम चलते हैं एंप एंपिकर कि सास्टान है